Hello दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel the online life में, जहां मिलता है आपको ऑनलाइन सॉल्यूशन। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं NHM Maharashtra की न्यू वैकेंसी के बारे में। जी हाँ दोस्तों, महाराष्ट्र में एनएचएम के लिए न्यू वैकेंसी निकली है जिसके लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं और टोटल 2725 वैकेंसी, जिसमें जूनियर क्लर्क, स्टाफ नर्स और भी बहुत सारी टाइप की वैकेंसीज यहाँ पर निकली है जिसके लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप टेंथ पास आउट है तो भी कर सकते हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, इसमें पूरी डिटेल आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल जो वैकेंसी है वो है दो हज़ार सात सौ पच्चीस, सत्ताईस सौ पच्चीस टोटल वैकेंसी। यहाँ पे ब्रीफ इन्फॉर्मेशन दिया है। Public health department NHM Maharashtra has given an employment notification for the recruitment of store guard, laboratory scientist, officer, para, uh, pharmaceutical officer, staff nurse, junior clerk and other vacancies under group C category. Those candidates who are interested in the vacancy detail and combine all eligibility criteria can read the notification and apply online. ठीक है, तो यहाँ पर बहुत सारे टाइप की वैकेंसी निकली है जो कि टेंथ से लेकर ग्रेजुएशन बेस तक की वैकेंसी है। मतलब अगर आप टेंथ पास आउट है तो भी कर सकते हैं और अगर आप ग्रेजुएशन है तो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो इसमें पूरी डिटेल आपको देखना है पहले, फिर अप्लाई कैसे करना है वो मैं आपको बताऊँगा। वीडियो को लाइक ज़रूर करते चलें। यहाँ पे आप देख सकते हैं नेशनल हेल्थ मिशन मतलब NHM Maharashtra की जो वैकेंसी निकली है, वेरियस वैकेंसी ग्रुप सी के लिए भी यहाँ पर निकली है और इसमें अप्लाई कौन-कौन कर सकता है इसकी हम यहाँ पे बात कर लेते हैं। कितनी फीस लगने वाली है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, क्या-क्या इसमें जो है क्वालिफिकेशन मांगा गया है। ठीक है, तो various vacancy group C vacancy 2021 के लिए यहाँ पर निकली है। NHM national health mission Maharashtra state Maharashtra के लिए यहाँ पर निकाली गई है। एप्लीकेशन फीस की हम यहाँ बात करें सबसे पहले तो जनरल कैटेगरी के लिए छः सौ रुपये का चार्ज है यहाँ पर, और अगर आप बीसी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के हैं तो यहाँ पर चार सौ रुपये का चार्ज आपको लगेगा। और जो पेमेंट मोड है वो थ्रू ऑनलाइन, मतलब पूरा ऑनलाइन ही आपको करना है, net banking, credit card, debit card या फिर आ, आप नेट बैंकिंग से भी कर सकते हैं। ठीक है, तो एप्लीकेशन फीस इसमें है 600 और 400, जनरल के लिए 600 और बीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए 400 का यहाँ पर जो है एप्लीकेशन फीस लगने वाली। इंपॉर्टेंट डेट की हम यहाँ बात करें तो स्टार्टिंग डेट टू अप्लाई मतलब कब से ऑनलाइन अप्लाई स्टार्ट हो चुका है, छः आठ, छः अगस्त से स्टार्ट हो चुका है और जो लास्ट डेट है वो है 20 अगस्त 2021। ठीक है, तो 20 अगस्त 2021 को आप 12 बजे मध्य रात्रि तक इसमें अप्लाई कर पाएंगे। ठीक है, तो आपको विशेष तौर पर डेट का ध्यान रखना है कि इसकी जो लास्ट डेट है वो 20 है। अगर आपको फॉर्म भरना है तो 20 तारीख से पहले ज़रूर भर दें। एज लिमिट की हम बात करें तो एज लिमिट यहाँ पर मिनिमम एज लिमिट रखा गया है 18 वर्ष और मैक्सिमम एज लिमिट है 45 वर्ष। ठीक है, मतलब अगर आप 18 वर्ष पूर्ण कर लिए हैं और 45 वर्ष आपका चल रहा है तो आप इसमें फॉर्म आराम से भर पाएंगे, लेकिन अगर आप 45 वर्ष कंप्लीट हो चुका है तो फिर आप फॉर्म नहीं भर पाएंगे। ठीक है, तो एज का भी आपको ध्यान रखना है, यहाँ पर विशेष तौर पर 18 से 45 वर्ष की यहाँ पर एज मांगी गई है। वैकेंसी डिटेल की हम बात करें तो यहाँ पे देखिए हाउस कीपर ड्रेसर 8 वैकेंसी है, एसएससी चाहिए इसमें, मतलब टेंथ अगर पास आउट है तो यहाँ पर इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे।
स्टोर गार्ड के यहाँ पर बारह वैकेंसी, इसमें भी एसएससी मतलब टाइपिंग स्पीड आपका चाहिए। और लेबोरेटरी साइंटिस्ट ऑफिसर के लिए एक सौ उनतीस वैकेंसी, डिग्री इसमें चाहिए। लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए उनचालीस वैकेंसी, इसमें भी डिग्री चाहिए। पैरामेडिकल की आपके टेक्नोलॉजी की डिग्री होना चाहिए। एक्सरे टेक्नीशियन के लिए एक सौ चालीस वैकेंसी है, ब्लड बैंक के टेक्नीशियन के लिए चालीस वैकेंसी है, ठीक है, इनमें डिग्री चाहिए। फार्मास्यूटिकल ऑफिसर के लिए एक सौ पिचासी वैकेंसी, एसएससी डिप्लोमा आपका होना चाहिए फार्मेसी में, एसएससी के साथ में आपका फार्मेसी में डिप्लोमा होना चाहिए, फिर बी फार्मा एम फार्मा होना चाहिए। और डाइटिशियन की यहाँ पे तेरह वैकेंसी, बीएससी होम साइंसेस होना चाहिए। ईसीजी टेक्नीशियन के लिए यहाँ पे ग्यारह वैकेंसी, बैचलर डिग्री आपका होना चाहिए। और उसके बाद डेंटल मैकेनिक के लिए यहाँ पे बीस vacancy, HSC with dental mechanic course आपका इसमें होना चाहिए। डायलिसिस टेक्नीशियन की हम बात करें, तीन वैकेंसी यहाँ पर। स्टाफ नर्स के लिए यहाँ पे तेरह सौ सत्ताईस वैकेंसी है, जिसमें जीएनएम या बीएससी नर्सिंग आपका होना चाहिए। टेलीफोन ऑपरेटर के लिए एसएससी आपका है तो सत्रह वैकेंसी इसमें निकली, इसमें भी आप अप्लाई कर पाएंगे। तो यहाँ पे बहुत सारी वैकेंसी है, आप नोटिफिकेशन इसका एक बार जरूर पढ़ लें, उसके बाद ही यहाँ पर अप्लाई करना है। Interested candidate can read the full notification before apply online. तो अप्लाई ऑनलाइन अप्लाई करने से पहले आपको पूरा नोटिफिकेशन पढ़ लेना है, उसके बाद ही अप्लाई करना है। अप्लाई कैसे करना है? अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको ऑफिशियल वेबसाइट जो है Nhm Maharashtra की उस पर आ जाना है, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। जैसे ही आप यहाँ पर लिंक पर आ जाए, लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा पेज खुलकर आएगा जिसमें आपको पहले सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना है, ठीक है। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको क्या करना है, चलिए मैं इसको थोड़ा जूम आउट कर लेता हूँ ताकि आपको और अच्छे तरीके से यहाँ पर आप देख पाओ। ग्रुप सी एप्लीकेशन फॉर्म है ये, इसमें रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बहुत ही सिंपल स्टेप है रजिस्ट्रेशन करने की। और यहाँ पर मैं आपको सब कुछ बताऊंगा, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करते चले, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। एप्लीकेंट लॉगिन का सबसे पहले ऑप्शन है, अगर आप ऑलरेडी यूज़र है तो आप यहाँ पे डायरेक्ट यूज़र नेम और पासवर्ड डालकर लॉगिन कर सकते हैं, नहीं है तो फिर आपको न्यू रजिस्ट्रेशन करना है, जिसके लिए आपको यहाँ पे देखिए एप्लीकेंट लॉगिन का ऑप्शन है, उसके नीचे आपको न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे सबसे पहले आपको फर्स्ट नेम आपका लिखना है। फर्स्ट नेम लिखने के बाद आपको मिडल नेम लिखना है, अगर मिडल नेम है तो ठीक, नहीं तो फिर आप डायरेक्ट लास्ट नेम यहाँ पर लिख दें। फादर नेम लिखना है उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन में फिर मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर सिंपल से अपना मोबाइल नंबर डाल देना है, ईमेल आईडी डाल देना है और एक आधार नंबर आप चाहे तो दे सकते हैं, और ऑप्शनल है, मैंडेटरी नहीं है, ठीक है। उसके बाद सबमिट कर देना है। तो जैसे ही सबमिट करेंगे तो यहाँ पर आपको एक कंफर्म का मैसेज आएगा, वो कंफर्म का मैसेज पर आपको ओके कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर सारी डिटेल आपको फिल आउट कर देनी, जो जो मैंने बताया फर्स्ट नेम लास्ट नेम। उसके बाद यहाँ पर कंफर्म सबमिट जैसे ही करेंगे तो आपने जो ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर दिया है उन दोनों पर किसी एक पर आपको ओ टी पी आएगा, वो ओ टी पी आपको यहाँ पर डालना होता है, ठीक है। चार अंक का या छः अंक का कोई भी ओ टी पी हो सकता है, तो वो ओ टी पी आपको यहाँ पर डाल देना है। चलिए हमारे पास जो मोबाइल नंबर हमने दिया उस पर ओ टी पी आ चुका है, हम इसको सबमिट कर देते हैं। जैसे सबमिट करेंगे तो आपको यूज़र नेम मिल जाएगा और पासवर्ड भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा, तो इसको आपको नोट डाउन कर लेना है या कॉपी कर लेना है, ठीक है। आप ज़्यादा बेटर रहेगा कि आप इसको नोट डाउन कर लें, कहीं पर लिख लें, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे स्टेप बताई गई कौन कौन सी स्टेप। स्टेप फर्स्ट में आपको रजिस्ट्रेशन पार्ट ए करना है, स्टेप सेकंड में यहाँ पर रजिस्ट्रेशन पार्ट बी करना है, थर्ड स्टेप में आपको क्वालिफिकेशन डालना है और फोर्थ में आपको फोटो साइन अपलोड करना है, पाँचवें नंबर की स्टेप में आपको पोस्ट सिलेक्शन करना है, छठे में पेमेंट कर देना है और सातवीं जो स्टेप है उसमें आपको प्रिंट आउट निकाल लेना है रजिस्ट्रेशन फॉर्म का, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल सात स्टेप है, सातों स्टेप आप कंप्लीट कर पाएंगे तो आप ये फॉर्म आसानी से भर पाएंगे, ठीक है। उसके लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पर देखिए kindly log in for group C using your candidate ID. तो आपको जो यूज़र आईडी पासवर्ड दिया गया है उससे आपको लॉगिन कर लेना है और लॉगिन जैसे ही आप कर लेंगे यहाँ पर इन्फॉर्मेशन पेज आएगा, इसको कुछ नहीं करना है आपको, सिंपल सा इसमें जो छोटे छोटे बॉक्स बने हुए हैं उन सब पर आपको चेक मार्क लगा देना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पर कम से कम पाँच से छः बॉक्स हैं, तो उन पर सब पर आपको चेक मार्क लगा देना है। और चेक मार्क लगाने के बाद आपको नीचे एक ऑप्शन रेड कलर में दिखाई देगा प्रोसीड का, उस पर क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने एक फॉर्म खुलकर आएगा, ये फॉर्म आपको पूरा फिलअप करना होता है। इसमें आपको देखिए रजिस्ट्रेशन पार्ट ए, तो पार्ट ए का रजिस्ट्रेशन आपको करना है, जिसमें आप लगभग आधा रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं पार्ट ए का। इसमें आपको क्या क्या करना है, इसमें सबसे पहले आपको मदर नेम, आपकी जो माताजी का नाम है वो यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद जेंडर आपको चूज़ कर लेना है, मेल फीमेल ट्रांसजेंडर जो भी आपका जेंडर है। नेशनलिटी में आपको यहाँ पर इंडियन कर देना है। और उसके बाद फिर आपको नीचे आ जाना, आप अल्टरनेट मोबाइल देना, अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर देना चाहे तो दे सकते हैं। उसके बाद आधार नंबर भी यहाँ पर आप डालना चाहे तो डाल सकते हैं, ठीक है। और फिर नीचे आ जाना, यहाँ पे करंट एड्रेस डालना है, तो जो भी आपका एड्रेस है, address line number one, address line number two, state, pin code, state, शहर और जो भी है आपका एड्रेस वो आपको यहाँ पर डाल देना है। <clears throat> उसके बाद परमानेंट एड्रेस डालना है। अगर करंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दोनों सेम है तो यहाँ पे चेक बॉक्स पर आप चेक मार्क लगा सकते हैं। उसके बाद सबमिट कर देना है। तो जैसे ही सबमिट करेंगे फिर आपको एक कंफर्म का ऑप्शन आएगा इस टाइप से, इस पर आपको कंफर्म कर देना है। जैसे ही कंफर्म करेंगे आपकी फर्स्ट स्टेप कंप्लीट हो जाएगी। यहाँ पे देखिए सक्सेसफुल का मैसेज भी आएगा, इसको आपको ओके कर देना है। यहाँ पर ग्रीन कलर आ जाएगा, जो भी स्टेप आप कंप्लीट होते जाएगी वहाँ पर ग्रीन कलर आता जाएगा। फिर यहाँ पर पार्ट बी पे हम आ जाएंगे। पार्ट बी में आपको क्या करना है, मराठी लैंग्वेज आपको आनी चाहिए, रीड राइट और स्पीक करना, ठीक है। तीनों पर चेक मार्क लगा देना है। उसके बाद डोमिसाइल ऑफ महाराष्ट्र अगर आप है तो यस करें, नहीं है तो सिंपल सा नो कर दें। फिर आपको वैवाहिक स्थिति मतलब मैरिटल स्टेटस यहाँ पर डालना है, जो भी है आपका मैरिड अनमेरिड। <clears throat> उसके बाद यहाँ पर आपको जो नेक्स्ट ऑप्शन है whether liable to be disqualify for the government, तो यहाँ पर यस नो आपको कर देना है जो भी है। और which category do you belong, आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हो वो आपको यहाँ पर कैटेगरी चूज़ कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर और भी यस नो वाले सारे ऑप्शन है, तो आपको पढ़ पढ़ कर इसमें यस नो करते जाना है। मतलब जो ऑप्शन आपके ऊपर अप्लाई होता है वहाँ पर यस करना है, जो नहीं होता वहाँ पर सिंपल सा नो करना है और आगे बढ़ते जाना है। यहाँ पर कम से कम आठ से दस ऑप्शन यस नो वाले हैं, तो आपको पहले पढ़ना है क्या बोलना चाह रहा है, उसके बाद यस नो करते जाना है। उसके बाद नीचे आ जाना है, नीचे में डेट ऑफ बर्थ डालना है और यहाँ पर preferred choice of exam centre, मतलब आप कहाँ से एग्जाम देना चाहते हो वो एग्जाम सेंटर चूज़ कर लेना है और सबमिट कर देना है। तो जैसे ही सबमिट करेंगे यहाँ पे फिर से आप कंफर्म का एक ऑप्शन आएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस प्रकार आपका जो सेकंड पार्ट है बी है मतलब वो भी कंप्लीट हो जाएगा, <clears throat> ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दोनों ग्रीन कलर हो चुका है, थर्ड पे आ गया है जिसमें एकेडमिक डिटेल लिखना है आपको।
तो एकेडमिक डिटेल में जो भी आपकी क्वालिफिकेशन वो आपको यहाँ पे डालना है। High school, higher secondary, diploma, post graduation, graduation, जो भी आपने किया साइड यहाँ पर एकेडमिक डिटेल आपको डाल देना है। उसके परसेंटेज वगैरह कौन सी यूनिवर्सिटी से पास आउट किया सब। फिर एक्सपीरियंस डिटेल आपको डालना है, अगर आप एक्सपीरियंस है तो डाल सकते हैं, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। और नीचे अगर आपके पास एक से ज़्यादा एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पे ऐड भी कर सकते हैं। फिर यहाँ पर आपको सबमिट कर देना है, ठीक है। तो एकेडमिक डिटेल आपकी यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगी और यहाँ पर एक ओके का ऑप्शन आएगा, इस पर ओके कर देना है, तो थर्ड स्टेप भी आपकी कंप्लीट हो जाएगी। फोर्थ स्टेप में आपको फोटो साइन अपलोड करना है। चलिए मैं इसको थोड़ा जूम आउट कर देता हूँ ताकि आपको और अच्छे से यहाँ पर दिखाई दे। तो यहाँ पे देखिए फ़ोटो आपको अपलोड करना है और जिसकी जो साइज़ है फ़ोटो की वो three point five three point five into four in four point five centimetre की होना चाहिए और J P G P N G format में आप इसको अपलोड कर पाएंगे। सौ के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और इसका जो साइज़ है आपका फ़ोटो का सौ के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है, इस बात का ध्यान रखना। तो यहाँ पे आपको फ़ोटो अपलोड कर देना है, सिंपल सा पहले रिसाइज़ करना है फ़ोटो को, उसके बाद जो है अपलोड कर देना है। कैसे रिसाइज़ करना है अगर इसकी वीडियो आपको आई बटन में मिल जाएगी, आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं। फोटो अपलोड करने के बाद आपको सिंपल सा सिग्नेचर अपलोड करना है। तो सिग्नेचर, सिग्नेचर का जो साइज़ है वो भी सौ के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, तो सिग्नेचर अपलोड कर देना है। अब सिग्नेचर अपलोड करने के बाद यहाँ पे देखिए सिग्नेचर अपलोड हो चुका है, नीचे आ जाना है आपको और सेव कर देना है। तो जैसे यहाँ पर सेव कर देंगे फोर्थ स्टेप भी आपकी कंप्लीट हो जाएगी। अब आती है पाँच नंबर की स्टेप जिसपे पोस्ट सिलेक्शन करना है आपको, मतलब किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं, जो आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उसके हिसाब से यहाँ पर आपको अप्लाई करना है, ठीक है। अगर आप टेंथ है तो टेंथ के हिसाब से कौन सी पोस्ट नहीं यहाँ पर निकली है, और आप अगर आपके ग्रेजुएशन है तो ग्रेजुएशन के हिसाब से कौन सी पोस्ट निकली है वो आपको यहाँ पर अप्लाई कर देना है। जो भी पोस्ट आप अप्लाई करेंगे यहाँ पर सब पर चेक मार्क लगा देना है जिस जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पर जब पोस्ट अप्लाई कर दें यहाँ पे चेक मार्क लगाकर सबमिट कर देना है। तो इस तरह से आप पोस्ट सिलेक्शन कर पाएंगे। इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप आती है वो है पेमेंट की, ठीक है। तो यहाँ पर पेमेंट आपको कर देना है, जो भी पेमेंट आपका बनता है कैटेगरी के हिसाब से और जितनी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उसके हिसाब से, ठीक है। मान लीजिए आप तीन पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं और आपकी कैटेगरी बी सी डब्ल्यू एस है, तो यहाँ पर फोर इंटू थ्री मतलब बारह सौ रुपये का चार्ज आपको लगने वाला है, ठीक है। और पेमेंट आपको कर देने के बाद प्रिंट कर लेना अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म। इस तरह से आप फॉर्म भर पाएंगे। दोस्तों वीडियो कैसी लगी, अगर वीडियो आपको पसंद आई हो वीडियो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना।